आज मैं आप लोग के साथ महाराष्ट्र की ट्रेडिशनल रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एकदम इजी है और साथ ही साथ ये एक Sweet Dish है। इस महीने में महाराष्ट्र के हर घर में ये रेसिपी बनाई जाती है। kitchen के कुछ सामानों से ही झटपट ये रेसिपी बन जाती है और कुछ अलग भी है। क्रिस्पी, टेस्टी और Sweet Dish है। एकदम इजी तरीके से इसकी रेसिपी आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ और आप इसे बनाकर 10 से 15 दिन के लिए स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं गेहूं का आटा, सूजी और बेसन। यहाँ पर गेहूं का आटा जिससे हम नॉर्मल रोटियाँ बनाते हैं, ये 2 कप गेहूं का आटा है, इसे मैंने छान कर लिया है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पर सूजी ली है। ये नॉर्मल बारीक वाली सूजी है, अगर मोटी सूजी हो तो आप उसे मिक्सी में एक बार चला लीजिए। और ये है बेसन। यहाँ पर 2 कप है गेहूं का आटा, 1 कप है सूजी और आधा कप है बेसन। इस तरीके का मेजरमेंट इसके लिए परफेक्ट है। सूजी से ये क्रिस्पी बनते हैं और साथ ही साथ बेसन से इसमें एक अलग ही सॉफ्टनेस आती है और अंदर एक जाली भी हो जाती है। अब इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच हल्दी, ये कलर के लिए बस आधी छोटी चम्मच ही हमें इसमें डालना है। और फिर इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। Sweet Dish में नमक हल्का सा डालने से उसका जो टेस्ट है वो अलग लगता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और फिर इसमें डाल दूंगी मैं 4 से 5 चम्मच ऑयल। इसे मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है, यानी गुनगुना ऑयल है। बस ऑयल का खुद का कोई फ्लेवर नहीं होना चाहिए, ऐसा हमें इसमें ऑयल डाल देना है। अब इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। जो हमने ऑयल डाला है वो सभी आटे को एकदम बढ़िया से लगना चाहिए, इसीलिए दोनों हाथों से इस तरीके से हम इसे रब कर लेंगे ताकि ऑयल जो है वो सभी आटे को एक जैसा इवनली लग जाए। अगर आप इस तरीके से मुट्ठी बनाएंगे तो ये मुट्ठी बन जाएगी, इसका मतलब ऑयल परफेक्ट है। अगर आपको कम लगे तो आप इसमें 2-3 टेबलस्पून ऑयल फिर से डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक सख्त आटा लगा लेंगे। हमें इसका जो लड्डू बनाने हैं इसके लिए हमें इसका एकदम सख्त आटा चाहिए। अगर हम पतला आटा बेल लेंगे तो बाद में लड्डू बनाने के लिए हमें इसमें तकलीफ़ हो सकती है, इसलिए पहले ही हम इसे इस तरीके का हार्ड आटा लगा लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने एकदम हार्ड आटा लगा लिया है। अब हम इसे साइड में ढककर रख देंगे ताकि सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए और आटा हमारा रेस्ट कर ले, इसलिए इसे ढककर हम आधे घंटे के लिए साइड में रख लेंगे। सूजी फूल जाएगी और आटा भी सॉफ्ट हो जाएगा। यहाँ पर मैंने लिया है गुड़, गुड़ यानी जेगरी। ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी होती है। इस लड्डू में इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट उसकी प्रोसेस जो है वो अलग है। आप मुझे कमेंट कर कर बताइए, उसकी रेसिपी भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। लेकिन ये गुड़ से बनाया जाता है इसलिए ज़्यादा हेल्दी है। तो यहाँ पर मैंने गुड़ को अच्छे से क्रश कर कर रख लिया, इसे साइड में रख लेते हैं। और आटे को रखे भी आधा घंटा हो गया है एकदम, अभी ये सॉफ्ट बन गया है, सूजी भी अच्छे से फूल गई है। एक बार इसे हाथों से इस तरीके से सॉफ्ट कर लेंगे और फिर इसका एक पोर्शन लेंगे और इसे हम हल्का सा इस तरीके से पतला कर लेंगे। इसे ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना और ज़्यादा पतला भी नहीं, इस तरीके का ये मीडियम होना चाहिए, क्योंकि हम इसे ऑयल में फ्राई करने वाले हैं तो ये अच्छे से अंदर तक सीखना चाहिए, इसलिए इसका जो मोटी लेयर है बस इतनी ही होनी चाहिए। ज़्यादा अगर मोटा करेंगे तो अंदर से फिर ये कच्चा रह जाएगा। इस तरीके से इसे बना लेना है। मैं आपको एक बार फिर से बताती हूँ। ऐसे हमें इसे पतला इस तरीके से हाथों से कर लेना है और फिर दोनों साइड को एक दूसरे से जॉइन कर लेना है और बीच में लाकर हल्के हाथों से प्रेस कर लेना है। इसे आप एक अलग तरीके से भी बना सकते हैं। मैं आपको दूसरा मेथड भी बता देती हूँ। सेम इसी तरीके से हम इसे पतला कर लेंगे और फिर दोनों साइड को इस तरीके से जॉइन कर लेंगे और जो बीच में हम प्रेस करते थे वैसा न करते हुए उसे इस तरीके से साइड से प्रेस करते हुए रेडी कर लेंगे। जो आपको चाहिए उस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर ऑयल को पहले से गर्म होने के लिए रखा था। ऑयल हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, इस तरीके का ऑयल चाहिए जिसमें हम अगर डाल देंगे तो एकदम से ऊपर नहीं आना चाहिए, हल्के से बबल्स आने चाहिए। तो ये इस तरीके का ऑयल अभी गर्म है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसमें गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम करते हुए इसमें हम एक एक कर कर ये सारे जो हमने लड्डू बनाए थे ये डाल देंगे। महाराष्ट्र में इसे लड्डू कहते हैं, आप इसे क्या कहेंगे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। तो इसमें एक बैच में आपके कढ़ाई में जितने लड्डू आए उस हिसाब से आप इसमें डाल दीजिए। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रख देना है और फिर इसे डालने के बाद इसे बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है। वैसे ही इसे ऊपर की जो लेयर है हल्की सी ड्राई हो जाए तभी हम इसे हाथ लगाएंगे। आप चाहे तो इसे ऊपर से इस तरीके से ऑयल डाल सकते हैं, लेकिन इसे हाथ लगाएंगे तो इसका जो शेप है वो बिगड़ जाएगा। बस हल्के हाथों से ऊपर से ऑयल डाल देंगे और अगर आपको लगे कि ये हल्का सा ड्राई हो गया है तभी आप इसे इस तरीके से स्पैचुला से टर्न कर लीजिए। एकदम इजी रेसिपी है और खाने में ये ज़बरदस्त टेस्टी है और टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। महाराष्ट्र में इस मंथ हर घर में ये रेसिपी आपको बनाई हुई नज़र आएगी। तो इसे हम इसी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं ऊपर की जो लेयर है वो हल्की क्रिस्पी हो गई है, यानी 80% ये कुक हो गए हैं। अब 20% इसमें अब डाल देंगे हम ये गुड़। इसका कोई मेजरमेंट नहीं होता कि कितना गुड़ डालना है। अगर आपको ज़्यादा इसमें गुड़ चाहिए तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम डालना है तो आप कम भी डाल सकते हैं। एक बैच फ्राई करने के बाद आपको खुद ब खुद इसका अंदाज़ा आ जाएगा और उस हिसाब से आप इसमें गुड़ डाल सकते हैं। गुड़ डालने के बाद पहले वो नीचे जाएगा और फिर जब ये फ्राई हो जाएगा यानी अच्छे से जैसा हमें चाहिए वैसा हो जाएगा, तब ये ऊपर आएगा, तैरने लगेगा और ये झाग बनने लगेगा। इसका मतलब ये परफेक्ट है। तब तक हमारा लड्डू भी पक जाएगा और गुड़ भी अच्छे से पक जाएगा। जब ये इस तरीके से बबल्स ऊपर पूरा गुड़ आ जाए तो दोनों स्पैचुला की हेल्प से इस तरीके से हम इसे निकाल लेंगे। नीचे आपको ऑयल में कुछ गुड़ नज़र आएगा, लेकिन परेशानी की कोई बात नहीं। इस तरीके से आप इसे निकाल कर लड्डू के ऊपर डाल देंगे, क्योंकि गुड़ गर्म है, मेल्ट है, तो ये जल्दी से इसके ऊपर ऐसा डालने से चिपक जाएगा और इवनली सभी लड्डू को ये गुड़ जो है वो इस तरीके से चिपक कर बैठ जाएगा, क्योंकि ये गर्म है, ठंडा होने के बाद ये नहीं बैठता। तो ये देखिए हमारे लड्डू बनकर रेडी है, एकदम बढ़िया और कलरफुल दिख रहे हैं। अब हम इसे डिश में निकाल लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए एकदम बढ़िया लग रहे हैं। इस गुड़ को भी हम निकाल लेंगे। इस वक्त गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है और ये सारा गुड़ जो है वो निकाल कर इस लड्डू के ऊपर इस तरीके से हम लगा लेंगे। इस लड्डू को बनाने के बाद एक के ऊपर एक डाला जाता है और जो गुड़ कढ़ाई में रहता है उसे इस तरीके से निकाल कर इसी तरीके से इस लड्डू के ऊपर लगाया जाता है। यानी बीच में अगर किसी को नहीं भी गुड़ लगा तो इस प्रोसेस से दोबारा रिपीट करने से वो उस जगह लग जाएगा। दूसरा बैच डालने से पहले इस तरीके से ऑयल को क्लीन कर लेना है। इससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ, जो हमने बैच निकाला था वो हल्का सा ठंडा हो गया है और सभी साइड को इक्वली ये देखिए गुड़ लगा है और जो आपको साइड में ऑयल दिख रहा है वो भी बाद में नहीं दिखेगा, बिल्कुल भी ऑयली नहीं होते हैं और खाने में ज़बरदस्त टेस्टी सॉफ्ट होते हैं। ये देखिए पहले आपको सॉफ्ट लगेंगे क्योंकि अभी गर्म है और इसके अंदर के आप जाली देख सकते हैं, एकदम बढ़िया जाली आई है। और जब ये पूरे फ्राई हो जाएंगे तब भी मैं आपको दिखाऊंगी, इसमें बिल्कुल भी आपको कहीं ऑयल नज़र नहीं आएगा और आपका ऑयल भी ख़राब नहीं होगा। मैं पूरे फ्राई होने के बाद आपको ऑयल और लड्डू दोनों दिखाऊंगी। सेम इसी प्रोसेस से दूसरी बैच भी हम फ्राई कर लेंगे। ऑयल को बस हमें क्लियर कर लेना है, यानी उसके अंदर गुड़ नहीं होना चाहिए। और सेम उसी तरीके से इसे पहले हम फ्राई कर लेंगे और जब ये फ्राई हो जाएंगे तब उसमें डाल देंगे गुड़। दूसरे बैच में मैं आपको कम गुड़ डालकर दिखाती हूँ, एक ही मुट्ठी आपको गुड़ डाल देना है। और फिर सेम उसी प्रोसेस से ये जब गुड़ ऊपर आ जाएगा तब दोनों स्पैचुला के हेल्प से हम इस लड्डू को निकाल लेंगे। एकदम इजी तरीका है, एक बैच फ्राई करने के बाद आपको ये खुद भी खुद आ जाएगा कि इसे कैसे करना है। तो ये देखिए दूसरा बैच भी रेडी है। इसको मैंने कम गुड़ डाला था तो ये इस तरीके का दिख रहा है। तो इसी तरीके से मैं जो है वो सारे लड्डू बना लूँगी। ये पहला बैच सूख गया है और ये दूसरा बैच। पहले बैच को आपको बिल्कुल भी ऑयल नज़र नहीं आ रहा होगा, ये साइड में हो जाता है। तो सारे लड्डू फ्राई होने के बाद ये देखिए इतना ऑयल एकदम क्लियर है और इतना बचा है और ये लड्डू भी इस तरीके से फ्राई हो गए हैं, इसमें कहीं भी आपको ऑयल नज़र नहीं आ रहा होगा। अगर आप लोगों को आज की मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.